सो हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त, आपका teacher CA doctor Amit Khandal. और दोस्तों मैं टीचर ही नहीं हूं, मैं आपको बता दूं I am practising chartered accountant also. हमारा जयपुर में प्रैक्टिसिंग फर्म है और हम सभी तरह का बैंक ऑडिट वर्क है या अपना जीएसटी इनकम टैक्स से रिलेटेड वर्क है या प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग का वर्क है, तो ये सारा हम लोग देखते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप लोगों का सीए इंटर का रिजल्ट आ चुका है, राइट। अब आप लोग ट्रेनिंग के लिए इधर से उधर अपना रिज्यूम या सीवी लगाओगे, आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस भी होंगे कि सर हमें ट्रेनिंग कहाँ पर करना चाहिए। देखो ट्रेनिंग से रिलेटेड तो खैर आपको पता होगा कि सीए इंटर का एक ग्रुप अगर आपका पास हो जाता है या दोनों ग्रुप पास हो जाता है तो आप अपना ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हो और ट्रेनिंग के लिए बहुत सारी फर्म्स अवेलेबल हैं। लेकिन मन में क्वेश्चन ये रहता है कि सर हमें कोई ऐसी राय दे दे, हमें कुछ ऐसा एडवाइस दे दो सर कि हमें ट्रेनिंग कहाँ पर करना चाहिए, हमें बड़े फर्म्स में जाना चाहिए या जो मीडियोकर फर्म्स हैं उनमें जाना चाहिए या स्मॉल फर्म्स में जाना चाहिए, या सर जैसे हम लोग बेसिकली छोटी जगह पर, छोटी जगह का मतलब है कि जहाँ पर अभी इतने प्रैक्टिसिंग फर्म्स नहीं है तो हम वहाँ पर अपने होम टाउन में रहकर सीए फर्म ज्वाइन करें। जैसे मैं जयपुर में हूँ, मेरा फर्म जयपुर में है, तो जयपुर के आसपास बहुत सारा एरिया है, तो आप भी जैसे किसी सिटी में रहते हो तो बड़े सिटी से थोड़ा दूर है आपका जो होम टाउन है, तो वहाँ पर भी प्रैक्टिसिंग सीए है, तो हमें वहाँ करना चाहिए, यहाँ करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो दोस्तों ये सारी बातें आज के इस वीडियो में मैं आपसे करूंगा। दोस्तों सबसे पहले आपका ओरिएंटेशन ट्रेनिंग का जो प्रोग्राम होता है, जो IT वाला ट्रेनिंग होता है, वो आपने कंप्लीट कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो बहुत जल्दी से उसको कंप्लीट कर लो, क्योंकि एक कट ऑफ डेट होता है, उससे पहले आपको ये सब काम करना पड़ेगा। अदरवाइज आपका जो सीए फाइनल का अटेम्प्ट है वो छः महीना जो है आगे एक्सटेंड हो जाएगा। तो सबसे पहली बात भाई, जिनके बोथ ग्रुप निकल गए हैं, देखो उनको तो सोचने वाली बात ही नहीं है, उनको तो ट्रेनिंग स्टार्ट करना ही करना है और बहुत जल्दी से फर्म सेलेक्ट करके करना है। जिसका केवल फर्स्ट ग्रुप निकला है और अभी उसका पहला अटेम्प्ट था, तो कोशिश करो कि आप सेकंड ग्रुप भी निकाल लो नेक्स्ट अटेम्प्ट में और फिर अपना ट्रेनिंग शुरू करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अभी तीन महीने का टाइम है और मैं आपको सच बता रहा हूँ, अगर आप अभी से ट्रेनिंग स्टार्ट कर दोगे तो सेकंड ग्रुप का कोचिंग नहीं कर पाओगे। तो बेटर है कि आप सेकंड ग्रुप भी निकाल लो। हाँ, अगर फर्स्ट ग्रुप के निकलने के बाद सेकंड ग्रुप आपका नहीं निकल रहा है, दो या तीन अटेम्प्ट हो गया है, तो भी आपको ट्रेनिंग स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि फिर आपके लिए वो सिचुएशन अलग हो जाएगा, है ना। अच्छा, ट्रेनिंग कहाँ करो दोस्तों, तो आप सीवी कहीं पर भी लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे पास भी आप सीवी भेज सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, वहाँ आप मेरे को सीवी शेयर कर दो। हमारा फर्म का भी मैं पूरा आपको जो ब्रीफ प्रोफाइल है वो दे दूंगा, तो आप लोग जो है वो सारा देख सकते हो, चेक कर सकते हो। प्रोफाइल में अपना टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा, उसका भी मैं लिंक दे दूंगा आपको।
आप मुझे भी शेयर करोगे तो मैं भी आप लोगों को मदद करूंगा आपका ट्रेनिंग दिलवाने में। बाकी आप लोग जो है बड़ी फर्म्स में भी अप्लाई करो। बस एक थोड़ा सा इशू ये रहता है कि जहाँ आप बहुत ज़्यादा बड़ी फर्म में चले जाते हो तो वहाँ पर कई बार सेगमेंट वाइज आप लोगों को जैसे ऑडिट में ट्रेनिंग करना है तो ऑडिट में डाल देंगे, टैक्स है तो टैक्स में डाल देंगे। आप लोगों को जो पूरा एक्सपोजर चाहिए वो आपको हो सकता है ना मिल पाए। तो इसमें दो बातें दोस्तों देखने की है। देखो, अगर आपका ऑब्जेक्ट है कि आपको आगे जाके जॉब ही करना है आपको, तो जॉब में क्या होता है बेसिकली कि आपको एक बड़े फर्म का जो स्टेटस है वो चाहिए होता है, राइट? कि वहां से अगर आप किए हो, अगर वहां आपका Articleship हुआ है तो आपको जॉब मिलने में ईजी रहता है। लेकिन दोस्तों अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो ज़्यादा बेटर है कि आपके आसपास का जो फर्म है जहाँ पर एक अच्छा खासा काम है, ऐसा नहीं है कि काम ही नहीं है और आपने फर्म ज्वाइन कर लिया और आपको बैठा रखा है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर आप अपने आसपास का लोकल एरिया फर्म में ट्रेनिंग करते हो तो वो बेनिफिशियल रहता है। बस आपको वहाँ ये देखना है कि वहाँ काम होता है या नहीं होता है। ऐसा तो नहीं है कि वहाँ केवल सीए का नाम का ऑफिस है और प्रैक्टिस में आपको वहाँ सीखने को कुछ नहीं मिल रहा। जैसे हमारी फर्म का अगर मैं आपको ब्रीफ प्रोफाइल दूं तो हम लोग यहाँ पर आर्टिकल्स को एवरीथिंग, चाहे वो जीएसटी हो, चाहे वो इनकम टैक्स हो, चाहे वो किसी क्लाइंट के भेजकर ऑडिट करवाना हो या बैंक का स्टॉक ऑडिट हो, हम उसको सारा एक्सपीरियंस देते हैं। चाहे वो अकाउंटिंग वाला वर्क है, टैक्सेशन का वर्क है। तो आप इसी तरह का फर्म ढूंढने की कोशिश करो। तो अगर आप आगे प्रैक्टिस करना चाहते हो तो ये एक्सपोजर आपके लिए बहुत बेटर रहेगा, ठीक है। और कहीं ना कहीं अगर आप जॉब भी करोगे तो आपको ये सब चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो दोस्तों आप लोग जो है यहाँ पर फर्म का जब चुनाव करेंगे, सिलेक्शन करेंगे, तो बहुत सारी बातों को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और आप लोग मेरे को भी अपना सीवी भेज सकते हैं, मैं आपकी मदद करूंगा कि आपको एक अच्छी फर्म दिलवा सकूं। और हमारे पास भी बहुत बड़ा यहाँ पर जो है एक पूरा एक्सपोजर है। अगर आप हमारे यहाँ पर Articleship करना चाहते हैं, मैं Jaipur Based फर्म जो है उसमें सीनियर पार्टनर हूँ, तो आप मुझे सीवी जो है शेयर कर सकते हैं और मैं पूरा हेल्प करूँगा कि आपके लिए कुछ कर पाऊँ दोस्तों। And thank you so much. Video अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये सभी लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। और मैं इंटर और फाइनल का फैकल्टी हूँ टैक्सेशन का, तो मेरा जो फ्री हैंड राइटिंग नोट्स है, क्वेश्चन बैंक है, वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। आप Amit Khandal classes app download कर सकते हो प्ले स्टोर से, वहाँ से आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है मिल जाएंगी। और मेरा जो अभी नया रिकॉर्डिंग है 2022 का, वो भी आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है टैक्सेशन का, बहुत कम प्राइस पर है, वो भी आप लोगों को वहां पर मिल जाएगा। Thank you so much for watching this video. और लास्ट में एक ही बात बोलूंगा, जोश दिल में जगाते चलो और जीत के गीत गाते चलो। अगर चैनल पर नए हो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लो, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत सारे नए वीडियोस Articleship से रिलेटेड, आपके सीए की पढ़ाई से रिलेटेड सीए अपडेट आपको मिलते रहते हैं। Thank you so much my dear friends and all the very very best for आप, आप लोगों का ट्रेनिंग बहुत अच्छी जगह से हो, आप बहुत अच्छा सीख पाओ। आप मुझे एक बार ज़रूर अपना जो है सीवी शेयर करिएगा, मैं आप लोगों की पूरी मदद करूंगा, हेल्प करूंगा। Thank you so much.